अस्सलाम वालेकुम। न्यूक्लियर रिएक्शंस को डिस्कस करेंगे। सबसे पहले nuclear reaction की डेफिनेशन लिखेंगे, टाइप्स, एग्जांपल के बारे में डिस्कशन करेंगे और थोड़ी सी एक्सप्लेनेशन करेंगे कि व्हाट इज़ न्यूक्लियर रिएक्शंस। चलिए सबसे पहले बात इसकी डेफिनेशन करते हैं, फिर डेफिनेशन को समझेंगे। दो तरीक़ाकार से इसकी डेफिनेशन की जाती है यूजुअली। सबसे पहले हम डेफिनेशन करते हैं, कहते हैं जी दोज रिएक्शन, दोज रिएक्शन ये ऐसे रिएक्शन होते हैं इन विच, जिसमें, इन विच जिसमें टू न्यूक्लियाई और आ न्यूक्लियाई, टू न्यूक्लियाई और आ न्यूक्लियाई, दो न्यूक्लियाई सिर्फ और सिर्फ एक ही nucleus, a nuclei and an external, and an external, और एक्सटर्नल कहते हैं जी बाहर से कोई चीज़ आए, and an external sub atomic particle, मतलब कोई न्यूट्रॉन वगैरह हो सकता है, sub atomic particle collide to produce, ये आके टकराता है, कोलाइड टू प्रोड्यूस्ड वन और मोर न्यूक्लियाइड्स, न्यूक्लियाइड इसको कहते हैं is called, is called nuclear reaction. यानी कि ऐसा प्रोसेस है जिसमें आपके पास एक बड़ा न्यूक्लियस होता है, उसके ऊपर आके कोई छोटा पार्टिकल टकराएगा, टकराने के नतीजे हमारे पास छोटे दो न्यूक्लियस बन सकते हैं, या फिर ऐसा प्रोसेस जिसमें दो न्यूक्लियस आपस में मिलते हैं, मिलने के बाद एक बड़ा न्यूक्लियस बनाते हैं, उसको nuclear fusion reaction कहते हैं। वो हम नीचे जाकर डिस्कस कर लेंगे। ये हमारे पास एक तरीके से डेफिनेशन है। इसी तरह की हमारे पास सेकंड तरीक़ेकार से भी डेफिनेशन कर लेते हैं। याद रखिए हमारे पास दोनों चीज़ें बड़ी इंपॉर्टेंट है। A nuclear reaction in which a nuclear reaction, nuclear reactions कैसे होते हैं जिसमें क्या हो जी, इन विच, इन विच जिसमें, in which composition of a nucleus is changed. Composition, composition कहते हैं तरकीब को, composition of the nucleus, of the nucleus is changed, is changed, ये बदल जाए, किस तरह बदल जाए वो देखते हैं अभी। Is changed after the formation of, बनने के बाद न्यूक्लियस की कंपोजिशन चेंज किस तरह होगी, क्योंकि नई चीज़ें बन जाएंगी after the formation of new particle, new पार्टिकल्स या न्यूक्लियस कह सकते हैं इसको, हम कहते हैं is called is called nuclear reaction. चलो मैं सिंपल सी एग्जांपल देता हूँ। मेरे पास ये दो एटम है, सही है, ये मेरे पास दो एटम है, सही है, एक ये है हाइड्रोजन का एटम और एक है मैं सपोज कर लेता हूँ हीलियम का एटम है। अब क्या होता है कि कुछ काम ये होता है कि इन दोनों में ये हमारे पास सपोज कर लेते हैं प्रोटॉन है और ये हमारे पास इसके अंदर न्यूट्रॉन है, जबकि इसके अंदर एक ही प्रोटॉन सपोज कर रहा हूँ अभी सिर्फ समझने की हद तक। अब होता क्या है, ये दो एटम आपस में मिल जाते हैं, मिलने के बाद इनके न्यूक्लियस आपस में फ्यूज़ कर गए, फ्यूज़ करने के बाद हमारे पास ओवरऑल बड़ा न्यूक्लियस बन जाएगा। यानी दो छोटे न्यूक्लियस को हमने जोड़ा है, जोड़ने के बाद एक बड़ा न्यूक्लियस बना रहे हैं। उस बड़े न्यूक्लियस की अगर स्ट्रक्चर देखोगे तो उसकी स्ट्रक्चर कुछ इस तरह की बन जाएगी, हमारे पास इस तरह की स्ट्रक्चर हो जाएगी। तो इसमें क्या होता है, हमारे पास तीन प्रोटॉन तीन ही न्यूट्रॉन हो जाते हैं। या हम सिर्फ सपोज करें इस तरह के रिएक्शन को हम nuclear fusion reaction कहते हैं। दो न्यूक्लियस आपस में मिले हैं, मिलने के बाद एक बड़ा न्यूक्लियस बना दिया है, एक बड़ा न्यूक्लियस यहाँ पे प्रोड्यूस कर दिया है। इस तरह के रिएक्शन को हम nuclear fusion reactions का नाम दे रहे होते हैं। ये बड़ी इंपॉर्टेंट बात है। दो न्यूक्लियस मिलाए, मिलाने के बाद एक बड़ा न्यूक्लियस बना दिया। जब देखें न्यूक्लियस में चेंजिंग आ रही है, क्या आ रही है, न्यूक्लियस के अंदर चेंजिंग आ रही है, इसको हम कहते हैं न्यूक्लियर फ्यूजन। यहाँ पे फ्यूजन हुई है, दो चीज़ें आपस में जुड़ गई हैं, बस ये बात याद रखनी है। अब इसका बिल्कुल रिवर्स भी हो सकता है। रिवर्स क्या होगा, हमारे पास एक बड़ा न्यूक्लियस हो, मैं सिर्फ और सिर्फ यहाँ पे न्यूक्लियस बना रहा हूँ, अब सिर्फ और सिर्फ यहाँ पे न्यूक्लियस बना रहा हूँ, एक हमारे पास बड़ा न्यूक्लियस है। अब इस न्यूक्लियस के अंदर आपको पता जी प्रोटॉन भी होंगे, ये मैं सपोज कर लेता हूँ प्रोटॉन है, और इसके अंदर न्यूट्रॉन्स भी होंगे, इसके अंदर न्यूट्रॉन्स भी मौजूद होता है। पाँच मेरे पास इसके अंदर प्रोटॉन है और यहाँ पे मैं बाकी क्या कर रहा हूँ, ब्लैक से न्यूट्रॉन बना रहा हूँ। ले जी, ये मेरे पास न्यूट्रॉन बन गए, पांच न्यूट्रॉन। जब ये वाला न्यूक्लियस टूटता है, टूटने के बाद दो छोटे न्यूक्लियस बनाएगा। क्या बनाएगा, दो छोटे न्यूक्लियस बनाएगा। चलो जी साइज थोड़ा छोटा कर लेते हैं यहाँ पे। ये वाला मेरे पास दो छोटे न्यूक्लियस बन गए। अब इन दो छोटे न्यूक्लियस के अंदर क्या होगा, हमारे पास यहाँ पे देखिए पांच प्रोटॉन पांच न्यूट्रॉन, एक के अंदर दो प्रोटॉन चले गए, एक के अंदर तीन प्रोटॉन चले गए। और न्यूट्रॉन की बात कर लेते हैं, इसके अंदर दो न्यूट्रॉन आ गए और इसके अंदर तीन न्यूट्रॉन आ गए। इसके अंदर कितने आ गए, तीन न्यूट्रॉन आ गए और हमारे पास ये एटम बन गया है। अब इसके बारे में याद रखिएगा, ये हमारे पास किस तरह बना है, बड़े एटम के टूटने की वजह से बना है। किस तरह बना है, बड़े एटम की टूटने की वजह से बना है। और ये जो न्यूक्लियस होता है, ये अमूमन जो बड़े न्यूक्लियस होते हैं ये अमूमन क्या होते हैं, अनस्टेबल होते हैं, स्टेबल इन नेचर होते हैं। भाई ये बात आपने याद रखनी है। जब बड़ा न्यूक्लियस छोटे न्यूक्लियस के अंदर टूटता है, इसको हम कहते हैं nuclear fission reaction, nuclear fission. तो ये बात आपने याद रखनी है। अब आपको पता चल ही गया होगा कि हमारे पास अगर केमिकल रिएक्शन की टाइप देखी जाए या न्यूक्लियर, सॉरी केमिकल रिएक्शन क्या दिया, nuclear reaction की टाइप देखी जाए तो दो टाइप्स हैं। कितने टाइप्स हैं? दो टाइप्स हैं। दोनों टाइप्स एक दूसरे के बिल्कुल ऑपोजिट हैं। कौन से दो टाइप्स हैं? एक हमारे पास nuclear fission reaction होता है और एक हमारे पास nuclear fusion reaction होता है। क्या होता है जी? एक हमारे पास nuclear fission reaction, fission reaction और सेकंड नंबर पे हमारे पास आ जाता है जी nuclear fusion reaction, nuclear fusion, fusion reaction आ जाता है। अब इन दोनों रिएक्शन की बात करोगे ना तो ये बिल्कुल एक दूसरे को ऑपोजिट होते हैं। nuclear fission reaction और nuclear fusion reaction, इसमें हमारे पास लार्ज न्यूक्लियस होता है, nuclear फिशन में लार्ज न्यूक्लियस, बड़ा न्यूक्लियस होता है और वो टूट जाता है दो स्मॉल न्यूक्लियस में। तो ये एक स्मॉल न्यूक्लियस बनेगा, स्मॉल न्यूक्लियस, और इसी के साथ हमारे पास दूसरा भी स्मॉल न्यूक्लियस ही बनेगा, दूसरा भी स्मॉल न्यूक्लियस बन रहा होता है। बस ये बात आपने याद रखनी है। इसमें क्या होता है, दो स्मॉल, टू स्मॉल न्यूक्लियस मिलते हैं, टू स्मॉल न्यूक्लियस कंबाइन हो रहे होते हैं, कंबाइन आपस में मिल जाते हैं। मिलने के बाद हमारे पास क्या बन जाता है, एक लार्ज न्यूक्लियस बन जाता है, लार्ज न्यूक्लियस, यानी उनके दरमियान में फ्यूजन हो जाती है। ये बातें मैं थोड़ी सी डायग्राम के ज़रिए से समझा दी है। अब अगर मैं यहाँ बात करूँ इसकी ए, वो एग्जांपल्स की, एक प्रॉपर एग्जांपल हम यहाँ पे देंगे, तो वो एग्जांपल याद रखिएगा, यूरेनियम या अमूमन हम बेसिक लेवल पे भी पढ़ के आते हैं कि ये हमारे पास एग्जांपल है। अब यहाँ पे गौर कीजिएगा इस एग्जांपल पे, आप यूरेनियम 235 लो, कौन सी चीज़, यूरेनियम 235, सही है, और इसका एटॉमिक नंबर हमारे पास होता है जी बानवे। अब इस पर टकरा दो स्लो मूविंग न्यूट्रॉन, या न्यूट्रॉन जो होता है इसकी स्पीड स्लो होती है, इसलिए हम इसको कहें यहाँ एनर्जी कम होती है, इसलिए हम इसको कहते हैं स्लो मूविंग न्यूट्रॉन। इसके नतीजे में हमारे पास एक जो चीज़ बनती है वो बैरियम होता है, जिसका एटॉमिक मास 141 होता है, 141, और इसका जो एटॉमिक नंबर है वो 56 है। और इसके साथ हमारे पास बन जाता है क्रिप्टॉन, के आर, के आर का एटॉमिक मास 92 होता है और एटॉमिक नंबर की बात करें तो 36 होता है, और इसके साथ एक न्यूट्रॉन बनता है। सो तीन न्यूट्रॉन बन रहे होते हैं और इसके साथ लार्ज अमाउंट में एनर्जी, प्लस एनर्जी रिलीज हो रही होती है।
प्लस एनर्जी रिलीज हो रही होती है। ये है जी हमारे पास चीज़ें जो कि आपने देखनी है न्यूक्लियर रिएक्शंस के अंदर। डेफिनेशन क्या है, जिसमें न्यूक्लियस, बात याद रखिए वर्ड पे गौर करोगे तो वर्ड पे ही आपको पता चल जाएगा। जिस ऐसे रिएक्शन जिसमें न्यूक्लियस इन्वॉल्व हो, ऐसे रिएक्शन जिसमें न्यूक्लियस इन्वॉल्व हो nuclear reaction कहलाते हैं। nuclear reaction में क्या हो सकती है, दो पॉसिबिलिटी हैं, छोटे न्यूक्लियस आपस में मिलें और बड़ा न्यूक्लियस बना दें, न्यूक्लियर फ्यूजन के रिएक्शन में, रिएक्शन के ज़मरे में आएंगे, या फिर एक बड़ा न्यूक्लियस टूटे दो छोटे न्यूक्लियस बना दें, उसको nuclear fission reaction कहते हैं, जिसमें बड़ा न्यूक्लियस टूट के छोटे दो बना देता है। सही है, और इसकी आपने एग्जांपल देख लेनी है। यही हमारे पास आज का लेक्चर। अल्लाह हाफिज़।